Maternity leave, child care leave and paternity leave in case of surrogacy for central government employees. केंद्र सरकार के कर्मचारियों के लिए सरोगेसी के मामले में मातृत्व अवकाश, संतान पालन अवकाश और पितृत्व अवकाश। इस वीडियो में हम देखेंगे कि सरोगेसी के मामले में केंद्र सरकार के नियम maternity leave, child care leave और Paternity Leave के बारे में क्या कहते हैं। पहले हम देखते हैं कि Maternity Leave आवश्यक क्यों है। मातृत्व अवकाश का उद्देश्य महिला और उनके बच्चे के लिए पूर्ण और स्वस्थ जीवन प्रदान करना एवं मातृत्व की गरिमा की रक्षा करना है जब वे कार्य पर उपस्थित न हों। आधुनिक युग में जैसे जैसे महिला कर्मचारियों की संख्या बढ़ रही है, मातृत्व अवकाश और अन्य मातृत्व लाभ आम व आवश्यक होते जा रहे हैं। महिला कर्मचारियों को सामाजिक न्याय प्रदान करना भी इसका एक उद्देश्य है। सरोगेट और कमीशनिंग मदर से हम क्या समझते हैं? सरोगेट मदर वह महिला कर्मचारी जो किसी अन्य महिला की ओर से बच्चे को अपने ही अंडे से दूसरी महिला से निषेचित करती है। कमीशनिंग मदर वह महिला कर्मचारी जो अपने और अपने पुरुष साथी द्वारा आपूर्ति की जा रही आनुवांशिक सामग्री के साथ या उसके बिना बच्चे को गर्भ धारण करने के लिए किसी अन्य महिला की सेवाएँ लेती है। सरोगेट और कमीशनिंग माताओं को 180 दिनों का मातृत्व अवकाश दिया जा सकता है, यदि उनमें से कोई एक या दोनों शासकीय सेवक हैं। कमीशनिंग माताओं को अपने बच्चे के साथ संबंध बनाने और उसकी देखभाल करने के लिए भी समय की आवश्यकता होती है और इसलिए वह संतान पालन अवकाश के लिए भी पात्र है। सरोगेसी के मामले में पितृत्व अवकाश भी दिया जा सकता है। ऐसे मामलों में अब 45 दिनों की अवधि के भीतर वन टाइम मेजर के रूप में 15 दिवस का, जो कि एक बार में ही लिया जाएगा, पितृत्व अवकाश की अनुमति दी जा सकती है। इस वीडियो में हमने देखा कि सरोगेसी के मामले में maternity leave, child care leave और Paternity Leave क्या है। यदि आपके कोई डाउट है या क्लैरिफिकेशन है तो आप स्क्रीन पर दिख रहे मेल के थ्रू कांटेक्ट कर सकते हैं। Rules and Regulations के दूसरे वीडियो देखने के लिए स्क्रीन पर दिख रही वेबसाइट पर विजिट करें। Thank you, धन्यवाद।